क्या नताशा स्टेनकोविक और हार्दिक पांड्या का तलाक कंफर्म हो चुका है? आखिर क्यों बीवी नताशा को छोड़कर हार्दिक अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की संगीत सेरेमनी में पहुंच गए? आखिर क्यों नताशा स्टेनकोविक ने हार्दिक पांड्या की वर्ल्ड कप जीत को लेकर कोई पोस्ट शेयर नहीं किया? चलिए बताते हैं आपको क्या है पूरा मामला। बने रहिए हमारे साथ वीडियो के आखिर तक। बीते दिन अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट का संगीत फंक्शन होस्ट किया गया था। इस दौरान हार्दिक पांड्या भी फंक्शन में नजर आए, लेकिन उनके साथ उनकी पत्नी नताशा स्टेनकोविक नहीं दिखी। दरअसल रात मुंबई में अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की संगीत सेरेमनी होस्ट की गई थी। इस फंक्शन में तमाम दिग्गजों ने शिरकत की, जहां बॉलीवुड सेलेब्स अनंत राधिका के संगीत फंक्शन में एक से बढ़कर एक लुक में नजर आए, तो तमाम क्रिकेटर भी इस इवेंट में शिरकत करते हुए नजर आए। इस दौरान जिस चीज ने सबसे ज्यादा ध्यान खींचा वो क्रिकेटर हार्दिक पांड्या की एंट्री थी। दरअसल अनंत राधिका के संगीत फंक्शन में हार्दिक पांड्या अपनी पत्नी नताशा के बजाय दूसरों के साथ पहुंचे थे, जिसके बाद एक बार फिर कपल के तलाक के रूमर्स को हवा मिल गई। बता दें कि अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट के संगीत फंक्शन में हार्दिक पांड्या अपनी पत्नी नताशा को छोड़कर बड़े भाई कृणाल पांड्या और भाभी पंखुड़ी शर्मा के साथ नजर आए थे। इस दौरान हर किसी की निगाहें नताशा को ढूंढती नजर आई, लेकिन नताशा हार्दिक संग फंक्शन में नहीं पहुंची। इसके बाद एक बार फिर कपल के तलाक के रूमर्स फैल गए। वहीं हार्दिक पांड्या और उनके भैया भाभी के लुक की बात करें तो तीनों ब्लैक में ट्विनिंग करते नजर आए। Hardik black and western outfit में डैपर लग रहे थे, तो वहीं कृणाल पांड्या ब्लैक कुर्ते पजामे में जच रहे थे और उनकी पत्नी पंखुड़ी शर्मा भी ब्लैक आउटफिट में खूबसूरत लग रही थी। तीनों ने पैप्स के लिए जमकर पोज दी। पांड्या ब्रदर्स के साथ क्रिकेटर ईशान किशन भी रेड शाइनी आउटफिट में पैप्स के लिए पोज देते नजर आए थे। वहीं अनंत राधिका के संगीत फंक्शन में हार्दिक को बिना नताशा के देखकर फैंस को गहरा सदमा लगा। दरअसल फैंस इस जोड़ी को बेहद पसंद करते हैं। एक वक्त था जब दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ नजर आते थे, लेकिन अब हार्दिक अकेले ही स्पॉट होते हैं। ऐसे में क्रिकेटर और एक्ट्रेस का तलाक कंफर्म लग रहा है। हालांकि अब तक ना तो नताशा ने और ना ही हार्दिक पांड्या ने अपने तलाक को लेकर कुछ भी कहा है। वहीं बता दें कि इससे पहले हार्दिक ने अपने बेटे अगस्त्य के साथ टीम इंडिया की जीत का जश्न मनाते हुए तस्वीरों की एक सीरीज शेयर की थी। साथ ही कैप्शन में लिखा था, मेरा हैशटैग वन, मेरा हर जन्नत तुम्हारे लिए। इन तस्वीरों से भी नताशा गायब दिखी। यानी नताशा ने ना तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की जीत पर कोई सेलिब्रेशन का पोस्ट किया और ना ही उन्होंने हार्दिक पांड्या के साथ कोई सेलिब्रेशन की। हार्दिक पांड्या की पोस्ट से साफ तौर पर नजर आ रहा था कि हार्दिक ने ये सेलिब्रेशन केवल अपने बेटे के साथ की। वहीं बता दें कि कुछ महीने पहले इंडियन प्रीमियर लीग के एंडिंग के दौरान दोनों के बीच अनबन की अफवाहें सामने आई थी। इसके बाद से हार्दिक और नताशा सुर्खियां बटोर रहे। तब से ना तो हार्दिक ने और ना ही नताशा ने सोशल मीडिया पर एक दूसरे के बारे में पोस्ट किया। यहाँ तक कि अन्य क्रिकेटर्स की पत्नियों के उलट नताशा ने टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद हार्दिक और भारतीय टीम पर एक भी पोस्ट शेयर नहीं किया, जिससे ये डिवोर्स के रूमर्स और ज्यादा फैल गए।
वहीं बात करें हार्दिक की लेटेस्ट स्टोरी अपडेट्स की, तो हार्दिक की लेटेस्ट स्टोरी देखी जाए तो उसमें साफ पता चल रहा है उन्होंने अपनी जीत का सारा क्रेडिट अपने भाई और अपनी भाभी को दिया। वहीं इस दौरान हार्दिक ने अपने भाई और अपनी भाभी पंखुड़ी शर्मा को अपना सपोर्ट बताया और उनके लिए ये स्टोरी शेयर की, जिससे साफ तौर पर नजर आ रहा है कि इस वक्त हार्दिक पांड्या अकेले ही अपनी चीजों का सामना कर रहे हैं, जिसके बाद डिवोर्स के रूमर्स और ज्यादा फैल गए। अब देखना यह होगा कि ये कपल इस पर कंफर्मेशन कब देता है। इस पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसे ही बॉलीवुड से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहिए Bollywood Kesari पर। वीडियो को Like Share करना बिल्कुल ना भूलें।